आज मैं आपको एक ऐसे बिजनेस के बारे में बात करने वाला हूं जो कि दिखने में ऐसा लगता है कि इनमें बहुत सारा इन्वेस्टमेंट होगा और कितना प्रॉफिट होगा, मगर भाई इन बिजनेस में बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट तो नहीं है, थोड़ा सा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, मगर बिजनेस बहुत ही बढ़िया है। इन बिजनेस में आप जितना ज़्यादा टर्नओवर करोगे प्रॉफिट उतना ज़्यादा होगा। न इनमें कोई माल ख़राब होने का डर है, पूरी साल ये बिजनेस चलता है, प्रॉफिट अच्छा है, न कोई बहुत बड़ी दुकान लगानी है, इनमें कोई खर्चा करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ही बेस्ट बिजनेस है। तो प्रणाम मेरे प्यारे पृथ्वीवासी, मेरा नाम है परखा बोका और आप देख रहे हैं भारत के सबसे भरोसेमंद यूट्यूब चैनल pyor business. तो चलिए फटाफट ये बिजनेस भी सीख लेते हैं। आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ लोहे के सरिये के बिजनेस के बारे में, यानी tmt bar के बिजनेस के बारे में। अब ये बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है कि इनका भविष्य कभी ख़त्म होने वाला नहीं है, यानी कि रोज़ नई नई साइट बनती जा रही हैं, स्ट्रक्चर का काम देश में पूरे जोर से चल रहा है, नए नए मकान, मॉल, दुकान, घर बनते ही जा रहे हैं। तो इनका भविष्य कभी भी ख़त्म होने वाला नहीं है। इन बिजनेस को करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट ले सकते हो। इनमें कितना प्रॉफिट होगा, कैसे बिजनेस को स्टार्ट करें, माल कहाँ से खरीदे, इन बिजनेस में किन किन सावधानियों का ध्यान रखना है, सारी बातें आज के वीडियो में हम देखेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना। और एक बात ये भी है कि अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो मैंने अपने चैनल का व्हाट्सअप नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, यहाँ आपको डिस्प्ले में भी दिख रहा है। आप मुझसे व्हाट्सअप कर सकते हो। आपका कोई भी सवाल है आप व्हाट्सअप करके मुझसे पूछ सकते हो, मैं अपने हिसाब से आपको ज़रूर उत्तर दे दूंगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं tmt के बारे में कुछ बेसिक जानकारी। tmt है क्या? tmt यानी कि थर्मो मैकेनिकल ट्रीटमेंट, एक ये प्रोसेस है और इनमें से बहुत ही स्ट्रॉन्ग और मजबूत सरिया बनाया जाता है जो नॉर्मल सरिये के मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है। ये मार्केट में आपको एट एम एम से लेकर बत्तीस एम एम तक के मिलते हैं। tmt सरिये चार प्रकार के ज़्यादातर आपको मार्केट में मिल जाएगी। वो चारों प्रकार इस टाइप से हैं जो आप डिस्प्ले में देख रहे हो। सबसे पहला है एफ ई चार सौ पंद्रह ग्रेड, जो ज़्यादातर घर बनाने में और कोई छोटा सा आर सी सी स्ट्रक्चर काम करना है तो इनमें इनका यूज़ किया जाता है। दूसरा है एफ ई पाँच सौ ग्रेड, इसमें डी और एस दो आते हैं। इनका जो यूज़ है वो ज़्यादातर बहुमाली जो इमारतें बनाते हैं इनमें इनका यूज़ किया जाता है। तीसरा है एफ ई पाँच सौ पचास ग्रेड, वो ज़्यादातर डैम ब्रिज बनाने में इनका यूज़ किया जाता है। और चौथा है एफ ई छः सौ, जो सबसे ज़्यादा मजबूत और महंगा आता है। इनका जो यूज़ है वो एक्सप्रेस वे बनाने में और मेट्रो प्रोजेक्ट बनाने में यूज़ किया जाता है। अब हम देखते हैं इन बिजनेस को कैसे स्टार्ट करना है। देखिए, इन बिजनेस को आप रिटेल या wholesale से स्टार्ट कर सकते हो। वैसे इनका मैन्युफैक्चर करना तो बहुत भाई कॉस्टली है, तो मैं इनकी आपसे कोई बात नहीं कर रहा हूँ। आप इनको रिटेल wholesale से स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट बहुत कम है तो आप इन बिजनेस को सबसे पहले रिटेल से ही शुरू कीजिए।
देखो, इनके लिए क्या करना है कि ये जो बिजनेस है वो आप मार्केट के बीचों बीच नहीं कर सकते, तो इनके लिए आपको हाईवे पर एक खाली प्लॉट लेना है। अब खाली प्लॉट के साइज की अगर हम बात करें तो ये लगभग 1000 से लेकर 2000 स्क्वायर फुट के आसपास प्लॉट होगा तो चलेगा, मगर 1000 फुट कम से कम होना ही चाहिए। इनमें आपको 10 बाय 10 की एक छोटी सी ऑफिस बनानी है, बाकी जगह खुली रखनी है और खुली जगह में जो है वो आप tmt bar को रख सकते हो। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको बिजनेस में सफलता पानी है तो इनमें सबसे ज़रूरी है पैसा, क्योंकि भाई बिना पैसा कोई बिजनेस नहीं चलता, क्योंकि बिजनेस में कई सारे पेमेंट करने पड़ते होते हैं, जैसे कि रॉ मटेरियल खरीदना है, मशीनरी खरीदनी है, डिलीवरी चार्ज होता है, गोडाउन का चार्ज होता है, वैसे कई सारे खर्चे करने पड़ते हैं। और इन सारे खर्चों का समाधान है सेविंग के साथ साथ इन्वेस्टमेंट। और इन्वेस्टमेंट करने का सबसे पुराना तरीका है सोना, यानी कि गोल्ड। अब सोना लेकर आप किसी ज्वेलर के पास जाओगे तो वो आपकी मजबूरी का पूरा फायदा उठाएगा और इनमें आपको इंटरेस्ट रेट भी ज़्यादा होगा और सोना खोने का डर भी होगा। तो अब आप सोचोगे कि अब क्या करें, तो मैं आपको बताना चाहता हूं एक ऐसी वित्तीय सेवा जो पिछले 25 साल से आपकी फाइनेंस नीड को पूरी करी है। जी दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं IIFL finance की। ये फाइनेंस मार्केट का सबसे पुराना और भरोसामंद खिलाड़ी है। ये आपको हर प्रकार के लोन प्रोवाइड करता है, जैसे कि गोल्ड लोन है, बिजनेस लोन है, पर्सनल लोन है, होम लोन है। ये आपके साथ कभी कोई फ्रॉड नहीं करता है, जो वो बोलता है वही सर्विस वो देता है, यानी कि कोई झूठे वादे नहीं और बिना कोई हिडन चार्ज आपके सोने का मैक्सिमम वैल्यू प्रोवाइड करवाता है। IIFL की हमारे देश में 2700 से भी ज़्यादा ब्रांच हैं। आप किसी भी ब्रांच में जा सकते हो और आसान तरीके से लोन पा सकते हो। यहाँ आपको एक और सुविधा मिलती है, gold loan at home service. इनमें आप घर बैठे भी IIFL से गोल्ड लोन ले सकते हो। तो इनके लिए आपको क्या करना है कि आपको कॉल या वेबसाइट के जरिए अपॉइंटमेंट बुक करवानी है और दोनों की डिटेल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यह प्रोसेस इतना ईजी है कि डॉक्यूमेंट में केवल आधार कार्ड और ID and you are done. अब आप अपने गोल्ड को लेकर बेफिक्र रह सकते हो, क्योंकि आपके गोल्ड का इवेल्यूट करने के बाद टेम्पल प्रूफ पैकेट में पैक करके सील करके इनको लॉकर में सेफ रखा जाएगा। तो भाई जाइए डिस्क्रिप्शन में, लिंक आपको मैंने दे दी है, क्लिक कीजिए और पाइए आसान तरीके से लोन। अब हम बात करते हैं आगे बिजनेस की। इनके साथ में अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है तो भाई आप कोई और लोहा या कोई छोटे मोटे वायर या सीमेंट या सीमेंट से बनी हुई प्रोडक्ट भी साथ में रख सकते हो। अब देखिए, इनमें सबसे ज़्यादा सवाल आप लोगों का ये होता है कि भाई माल कहाँ से खरीदिए। देखिए, इसमें कई सारी बड़ी बड़ी ब्रांड हैं, जैसे टाटा हैं, जिंदाल हैं, जे एस डब्ल्यू है, वैसे कई सारे कामधेनु हैं वो गुजरात में चलती हैं। तो कई सारी ऐसी ब्रांड हैं जिन ब्रांड की आप डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेकर इन बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो। अब देखिए, जब भी आप पहली बार कोई रिटेल बिजनेस स्टार्ट करोगे तो तुरंत ही आपको इनका कोई डीलर बना देगा या डिस्ट्रीब्यूटरशिप आपको मिल जाएगी, ऐसा नहीं है। आपको बिजनेस को स्टार्ट करना है और इनसे पहले आपको थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा अपने यहाँ कि भी आपके यहाँ जो मार्केट है वहाँ पर कौन सी ब्रांड का tmt सरिया ज़्यादा चल रहा है। देखो, इसमें लोकल ब्रांड भी कई सारी आती हैं, तो लोकल चल रही हैं या कोई ब्रांड चल रही है, तो वो आपको सबसे पहले देख लेना है। देखिए भाई, इनमें आपको कोई शर्म संकोच रखने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है कि मार्केट में जाना है, हाईवे पर जो इस टाइप की दुकानें होगी आपको वहाँ जाना है, सरियों को देखना है, इनकी ब्रांड नेम इनके ऊपर लिखी होती हैं वो आपको देखना है, ग्रेड लिखा होना है, लिखा होता है कि भी कौन से ग्रेड का सरिया है। इनको आप पूछ भी सकते हो कि रिटेल प्राइस क्या है। तो वो सब आपको सबसे पहले थोड़ी जानकारी जो है वो इकट्ठी कर लेनी है, क्योंकि सरिया तो वो अपने ऑफिस में रखेगा नहीं, बाहर रखेगा। आप इनको आराम से देख सकते हो। अब आपको दुकान स्टार्ट करने वक्त माल खरीदने की बात है तो आपको क्या करना है, अब मान लीजिए आपको जे एस डब्ल्यू का सरिया आपके यहाँ ज़्यादा चल रहे हैं, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो आपको क्या करना है कि आपके नियर सिटी में जे एस डब्ल्यू का एक डिस्ट्रीब्यूटर होगा, आपको इनके पास से ही माल खरीदना है। देखिए, आपको डीलर के पास से माल नहीं खरीदना है, आपको डिस्ट्रीब्यूटर के पास से माल खरीदना है, क्योंकि जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो कंपनी से सीधा कनेक्ट होता है और इनके पास से जो है वो आपको कम से कम रेट में माल मिलेगा। तो आपको डिस्ट्रीब्यूटर के पास से माल खरीद लेना है। और अगर आपको पता न हो कि भी इन कंपनी का डिस्ट्रीब्यूटर कौन है तो इनकी वेबसाइट पर आप जा सकते हो, वहाँ आपको इनका पूरा जो डिस्ट्रीब्यूटर का नेटवर्क है वो आपको मिल जाएगा देखने को। अब भाई ये बिजनेस थोड़ा बड़ा है, थोड़ा मजबूत है, तो यहाँ आपको कम से कम दो लेबर की ज़रूरत पड़ेगी स्टार्टिंग से, क्योंकि सरिये जो हैं वो वजन में भारी होते हैं, इनको उठाने के लिए आपको दो लोगों की स्टार्टिंग में ज़रूरत होगी। और हाईवे पर जब आप छोटा सा प्लॉट लोगे, वो वैसे कोई छोटा नहीं होगा, बड़ा होगा, एक हज़ार फुट के आसपास होगा, तो इनमें आपको कम से कम बीस से पच्चीस हज़ार के आसपास जो है वो भाड़ा भी देना पड़ेगा। अगर आपके खुद की जगह है तो कोई बात नहीं है, बाकी आप इनको भाड़े से लेकर भी स्टार्ट कर सकते हो। अगर हम यह मशीनरी की बात करें तो कोई बहुत ज़्यादा मशीनरी का आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मगर एक आपको वेट कोटा की ज़रूरत पड़ेगी वजन करने के लिए, और दूसरा आपको सरिया काटने वाली मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। वैसे इनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, मगर वो आपके पास रखनी है, कभी आपको इनकी ज़रूरत पड़ सकती है। लाइसेंस की बात करें तो यहाँ आपको जो नगर निगम है इनकी परमिशन ले लेनी है और आपको जीएसटी नंबर लेना ही पड़ेगा, क्योंकि ये सब जीएसटी में आते हैं, तो वो आपको अपने दुकान के नाम का जीएसटी नंबर ले लेना है, यानी कि आपको फर्म जो है वो रजिस्ट्रेशन करवा देना है। इन्वेस्टमेंट की बात करें तो भाई ये बिजनेस आप कोई चालीस पचास हज़ार में स्टार्ट नहीं कर सकते, यहाँ आपको कम से कम चार से पाँच लाख का स्टार्टिंग का इन्वेस्टमेंट करना ही पड़ेगा, क्योंकि जब भी आप किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर के पास माल लेने के लिए जाओगे तो वो बोलेगा कि भाई आपको कम से कम इतना टन तो माल लेना ही पड़ेगा, तभी मैं आपको प्राइस से माल दूंगा, wholesale प्राइस से, वरना नहीं दूंगा। तो इनमें आपको कम से कम चार से पाँच लाख इन्वेस्टमेंट मान के ही चलना है। बाकी इसमें और भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो सकता है, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पचास लाख भी लोग इनमें इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब हम बात करते हैं कि माल कहाँ बेचें। देखिए भाई, जब भी कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो बिजनेस तो स्टार्ट कर दिया है, मगर सबसे अहम बात है और वो है माल बेचना। माल खरीद तो हम लेते हैं मगर बेचे कहाँ। तो सबसे पहली बात तो ये है कि आपको क्या करना है कि आपको विजिटिंग कार्ड छपवाने हैं और अपने जो फ्रेंड सर्कल है, अपने रिश्तेदार हैं, इनको आपको बताना है, बोलना है कि अभी मैंने दुकान स्टार्ट किया है और मेरे पास tmt सरिये हैं, अगर आपको घर का काम करवाना है, कोई और हो तो tmt सरिये के लिए आप मेरा कांटेक्ट कर सकते हो। व्हाट्सअप में जो भी आपके रिश्तेदारों के जान पहचान वालों के जो ग्रुप हैं, इनमें भी आप बता सकते हो कि मैंने ये काम स्टार्ट किया है। दूसरी बात ये है कि आपके आसपास में जो मिस्त्री लोग हैं, जो कड़िया काम करते हैं, प्लास्टर वगैरह का, तो आप इनका कांटेक्ट कर सकते हो। इनको भी आप बोल सकते हो कि भाई जब भी आप कोई नई साइट रखोगे या इनको मालिक को जब भी ज़रूरत पड़ेगी सरिये की, तो आप मेरे पास लेकर आ सकते हो, मैं इनको अच्छी रेट में माल दूंगा। और दूसरा, आपको भी कुछ ना कुछ मैं रख दूंगा, यानी कि आपको भी खुश करूंगा। जब भी दीपावली या कोई त्यौहार आता है तो आप ये जो मिस्त्री लोग हैं इनको हज़ार दो हज़ार रुपये की कोई चीज़ जो है वो गिफ्ट में दोगे तो वो खुश हो जाएंगे और कस्टमर को आपके पास लेके आएंगे। तो ये दो तरीका हैं। तीसरा तरीका ये है कि जो बड़े बड़े बिल्डर हैं, कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, आप इनका भी संपर्क कर सकते हो और इनको माल बेच सकते हो। मगर मेरा आपसे ये कहना है कि अगर आप नया नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो भाई आपको कोई बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्टर हैं इनके पास जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो आपके पास से उधार में माल मांगेंगे। तो आप इनसे थोड़ा दूर रहिए शुरू शुरू में, बाकी आप सीधे कस्टमरों के माल बेचें, क्योंकि इनमें आपको उधारी बहुत कम होगी। जैसे जैसे आप अपना बिजनेस आगे बढ़ाते जाओगे, टर्नओवर करते जाओगे, तो वैसे वैसे आपका जो वो है वो क्रेडिट भी बनता जाएगा। तो जो कंपनी है जिसके पास से आप माल ले रहे हो या जो wholesale के पास से आप माल ले रहे हो, तो वो भी आपको क्रेडिट देगा, यानी कि कुछ माल वो आपको भी उधार में देगा। अब हम बात करते हैं सबसे अहम चीज़ यानी कि प्रॉफिट की, कि इन बिजनेस में प्रॉफिट कितना है। देखिए भाई, कई लोग बोलते हैं कि इनमें दस परसेंटेज प्रॉफिट है, बीस परसेंटेज प्रॉफिट है, मगर भाई ये बिजनेस टर्नओवर वाला बिजनेस है, यानी कि इनमें आप जितना ज़्यादा टर्नओवर करोगे प्रॉफिट इतना ज़्यादा मिलेगा। तो यहाँ आपको पर किलो प्रॉफिट बहुत ही कम है, यानी कि करीब करीब ऐसा माने कि दो रुपये के आसपास आपको पर किलो इनमें प्रॉफिट मिल सकता है। इनसे ज़्यादा की कोई बहुत ज़्यादा गुंजाइश नहीं है, वैसे कम होगा मगर ज़्यादा नहीं होगा। मगर एक बात है कि देखिए कोई भी घर बना रहेगा तो वो आपके पास आएगा tmt सरिया लेने के लिए, तो थोड़ा वो दो किलो या पाँच किलो मांगेगा, वो 400 किलो, 500 किलो, 1000 किलो आपके पास से ले सकता है। अब अगर हम पर किलो दो रुपये माने तो भी 500 किलो में आपको एक हज़ार रुपये मिल सकते हैं, और अगर एक हज़ार किलो वो माल लेगा तो भी आपको दो रुपये के हिसाब से दो हज़ार रुपये मिल सकते हैं। तो यहाँ आपको जितना ज़्यादा टर्नओवर करोगे पैसा उतना ज़्यादा मिलेगा। अगर अच्छा सक्सेसफुल आप बिजनेस रन करोगे तो आपको इनमें पर मंथ एक लाख रुपए के आसपास भी प्रॉफिट मिलने के पूरे चांस हैं। कई लोग हैं जो एक लाख से भी ज़्यादा रुपए का प्रॉफिट ले रहे हैं इन बिजनेस में। अब इन बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है आपको, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि आप जब भी नया बिजनेस स्टार्ट करो तो हो सके तो कम से कम क्वांटिटी में माल खरीदे, कोई बहुत ज़्यादा ना खरीदे, क्योंकि यहाँ क्या होता है कि भाई यहाँ इनके जो रेट हैं वो पर डे ऊपर नीचे होते रहते हैं। यानी कि मान लीजिए आज साठ रुपया है, कल सिक्सटी टू हो सकता है, परसों साठ में भी एक दो रुपया कम हो सकता है। तो आपको अपग्रेड रहना पड़ेगा पर डे। तो इसमें क्या है कि तेज़ी मंदी का भी आपको लाभ मिल सकता है। मान लीजिए आपने माल लाया और दूसरे दिन दो रुपये रेट बढ़ गए, तो आपका जो रेट है वो भी दो रुपया बढ़ जाएगा। तो यही इनका सबसे प्लस पॉइंट है कि कई लोग इनमें तेज़ी मंदी का बहुत सारा लाभ जो है वो व्यापारी लोग लेते हैं। तो इनमें आपको अपग्रेड रहना है। ऐसा नहीं है कि आपने माल खरीद लिया, दस दिन माल बिका नहीं और आपने मार्केट में कोई पता ही नहीं आपको कि मार्केट में अब रेट क्या चल रहा है, आपको रोज़ रेट लेना पड़ेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। हम फिर मिलेंगे एक और ऐसे ही यूज़फुल वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।